दोस्तों, ये साल का वो समय जहां पे आपको सबसे बेहतरीन डिस्काउंट देखने को मिलते हैं। अगर आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम या कोई भी चीज़ परचेज करने वाले हो, आपको फ्लिपकार्ट पे सेल देखने को मिलने वाली बिग बिलियन डे नाम से, Amazon पे ग्रेट इंडियन फेस्टिवल देखने को मिलने वाला है। लेकिन ओवरऑल बात ये हो जाती है, आखिर इतनी सारी सेल्स में से आपके लिए परफेक्ट Deals या ऑप्शन कौन कौन से हैं? तो मैंने सोचा यहाँ पे क्या करते हैं कि दोनों सेल्स को लेते हैं, ऐसा नहीं कि फ्लिपकार्ट के बारे में बात कर रहे हैं हम Amazon के, दोनों को लेते हैं साथ में अच्छे तरीके से बात करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि जिस जिस चीज़ के बारे में मैं यहाँ बात करने वाला हूँ ना, सबके जो लिंक्स है ना मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो कहीं भी किसी को भी कंफ्यूजन होना नीचे डिस्क्रिप्शन में जाए, अपना लिंक देखे कि उसे कौन सा प्रोडक्ट पसंद है या किस कैटेगरी में जाना, उसकी सेल का जो एग्जैक्ट लिंक है वो आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए फ्लिपकार्ट की जो सेल है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है फ्लिपकार्ट प्लस मेंबर्स के लिए। Amazon की जो प्राइम वाली सेल है, मतलब कि जो प्राइम यूजर्स के लिए जो पहले सेल है वो रात बारह बजे से शुरू होगी, कल से स्टार्ट हो जाएगी आपकी जो फ्लिपकार्ट की सेल और परसों से Amazon की सेल। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे क्या होने वाला है कि दोनों वेबसाइट्स के थ्रू जो अभी की Deals हमें मालूम है वो सारी मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके साथ ही सिर्फ स्मार्टफोन्स के बारे में बात नहीं है, स्मार्टफोन्स भी है, कुछ यहाँ पे टीवीज भी आपको देखने को मिलेंगे, लैपटॉप्स भी और बाकी सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है। तो कहीं किसी पर्टिकुलर जॉनर पे फोकस नहीं। तो चाहता हूँ कि आप पूरा वीडियो शुरू से लेके एंड तक देखें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि मेरे को ट्विटर पर भी अगर फॉलो करना चाहते हो तो कर ले, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि फ्लिपकार्ट पे कोई डील आ गई है, Amazon पे कोई डील आ गई, तो वो कुछ घंटे के लिए रहती है, तो उसको आप लोगों तक पहुंचाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ट्विटर पे मैं इस टाइप की चीज़ें शेयर करता रहता हूँ। इससे पहले प्राइम डे सेल हुई थी ना, तो काफ़ी सारे लोगों को मैंने काफ़ी एक्सक्लूसिव Deals वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन दी थी, तो अगर आप कोई मिस नहीं करना चाहते तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अभी के समय में बात करते हैं Amazon की सेल और फ्लिपकार्ट की सेल, दोनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। लेकिन सबसे एक्साइटिंग चीज़ ये लग रही है कि आपको काफ़ी सारे डिफरेंट टाइप के ऑफर्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले बात करें ऑब्वियसली मोबाइल फोन्स के मामले में, तो अगर आप कोई भी मोबाइल फोन लेना चाहते हो ना, तो ये सबसे सही समय जहां पे आप जाके मोबाइल फोन को परचेज कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करें यहाँ पे जो आईफोन इलेवन मिलेगा उसकी कीमत पचास हजार रुपए से कम forty seven thousand nine hundred ninety nine होगी। और तो और यहाँ पे Amazon में आपको एच डी एफ सी का बैंक ऑफर भी देखने को मिलेगा और फ्लिपकार्ट पे आपको एस बी आई का ऑफर देखने को मिलेगा, जिससे जो फोन की कीमत है वो ज्यादा सही हो जाती है। इसी के साथ ही आईफोन एसई पर भी डिस्काउंट है, जिसमें आपको बिलो थर्टी थाउजेंड की कीमत पे देखने को मिलेगा। इवन आईफोन टेन आर है ना, वो आपको बिलो फोर्टी थाउजेंड रुपीज में देखने को मिलेगा। ये काफी बढ़िया चीज हो जाती है। और बिलो फिफ्टी थाउजेंड में अगर आप एस ट्वेंटी प्लस लेना चाहते थे तो वो भी काफी अच्छा ऑप्शन है। एस ट्वेंटी एफ ई अभी लॉन्च किया है, लेकिन better option Galaxy S twenty plus है। इसके साथ ही वन प्लस एट सीरीज थी ना, उसमें वन प्लस एट के अंदर परमानेंट प्राइस कट हो गया है, फोर्टी थाउजेंड में आपको देखने को मिलेगा। ये काफी अच्छी डील हो जाती है। और इसी के साथ ही बात करें तो यहाँ पे ना आपको Redmi Note nine Pro thirteen thousand rupees में देखने को मिलेगा, Galaxy M thirty one S eighteen thousand five hundred में, गैलेक्सी एम थर्टी वन साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये में, रेडमी नोट नाइन ग्यारह हज़ार में, Redmi 9 Prime का four G B RAM sixty four G B वाला वर्जन टेन थाउजेंड रुपीज़ में और Galaxy M twenty one thirteen thousand में और नाइन थाउजेंड में रेडमी नाइन और Redmi Note nine Pro Max sixteen thousand में। देखा जाए तो इनके ऊपर बैंक ऑफर लग जाएगा और काफ़ी सारे ऐसे फोन्स है जो सेल में मिलते हैं, लेकिन अब आपको ओपन सेल के रूप में भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे अगर आप कोई फ़ोन परचेज करना चाहते हो कर सकते हो। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि आपको ये ध्यान में रखना है कि एग्जैक्टली अगर हम बात करें तो कोई फ़ोन अगर सेल में मिलता है तो हो सकता है उसकी फ्लैश सेल इसके दौरान ऑर्गेनाइज की जाए और ऐसे जो स्मार्टफोन्स है ना वो जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो जाए, तो आपको ध्यान रखना। और जो मेजरली जो फ्लैश सेल वाले जो फोन्स होंगे ना वो उनके अंदर आप कोई बड़ा डिस्काउंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन जो बैंक ऑफर वाली चीज़ है ना वो आपको वहाँ देखने को मिल सकती है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। इसी के साथ ही बात करें तो यहाँ पे आपको रियलमी के फ़ोन्स में भी डिस्काउंट देखने को मिलेगा। जी हाँ, यहाँ पर Realme 7, 7 Pro जो कि सेल में मिलते हैं तो ऑब्वियसली उसी कीमत पे होंगे, नार्जो 20, नार्जो 20 प्रो। लेकिन थोड़े पुराने phone Realme 6, Realme 6 Pro, अगर हम बात करें Realme X3 की या फिर X3 super zoom वगैरह की, तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिलेगा 20 से पच्चीस हज़ार के सेगमेंट के अंदर। ऐसे ही Redmi के अंदर आपको K20 series और K20 Pro जो आया था उसके अंदर डिस्काउंट है। और जो iQOO 3 है ना, अगर उसकी जो कीमत होने वाली है इस सेल में वो होने वाली थर्टी थाउजेंड रुपीज़, और अगर उसके ऊपर और डिस्काउंट मिल जाता है तो बिलो थर्टी थाउजेंड में one of the best choice हो सकता है। जी हाँ, तो ऑल एंड ऑल बात करें तो मोबाइल फोन्स के जितने भी लिंक मैंने आप लोगों को बताया ना सबके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां पे जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और इसी के साथ ही बात करें अगर आपको कुछ बेसिक प्रोडक्ट्स खरीदने तो ऑब्वियसली जो Amazon बेसिक्स जो कि Amazon खुद अपने प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर वगैरह करता है ना, तो वहां पे आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। और इसी के साथ ही जो Amazon के एको और जो फायर टीवी स्टिक होती है ना, जो कि काफी बढ़िया प्रोडक्ट्स होते हैं, उन पर भी काफी अच्छा डिस्काउंट है। जैसे बात करें तो Amazon एको डॉट के साथ जो स्मार्ट स्पीकर है और जो स्मार्ट लाइट का कॉम्बो है वो 2299 का देखने को मिलेगा। Amazon इको डॉट लेनी अकेले तो Amazon की वो 2249 में देखने को मिलेगी। इसके साथ ही बात करें जो Amazon की फायर टीवी स्टिक है वहां पे आपको 40% का ऑफ देखने को मिलेगा, यानी कि 4000 वाली चीज आप 3000 रुपए में एक्सपेक्ट कर सकते हैं या उससे भी कम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहां तक कि जो 6000 रुपए की जो Amazon Fire TV Stick 4K आती है वो 3500 में मिलेगी। किसी को अगर फायर टीवी स्टिक लेनी है 3500 में Amazon Fire TV Stick 4K सबसे बेस्ट है। ये मी बॉक्स से भी बेटर है, नोकिया के बॉक्स से भी बेटर है, खुद फायर टीवी स्टिक से बेटर है। 3500 में सबसे अच्छी value for money Fire TV Stick 4K में मिलेगी। अगर लेना चाहते हो तो अभी ले सकते हो, काफी अच्छी डील है। इसी के साथ ही बात कर तो Amazon के जो नए वाले एको स्पीकर्स आए हैं तो उसका भी लॉन्च होने वाले साढ़े पाँच हज़ार रुपये में। यहाँ तक कि Amazon की जो ई किंडल रीडर है तो साढ़े छः हज़ार रुपये में। Amazon का जो एको इनपुट होता है जो कि उसका पोर्टेबल स्मार्ट स्पीकर है 2749 में काफ़ी अच्छी डील है। और Amazon एको जो कि बड़ा वाला दस हज़ार रुपये का मिलता है वो सिर्फ छः हज़ार में देखने को मिलेगा। इसके साथ ही बात करें तो Amazon के जो एको शो आता है उसके ऊपर डिस्काउंट है। Amazon एको स्टूडियो इसमें डॉल्बी एटमॉस आता है तो वो उन्नीस हज़ार का डिस्काउंट है, लेकिन इतना बड़ा नहीं है। इसी के साथ ही जो Amazon टीवी के जो फायर टीवी एडिशन वाले टीवीज आते हैं इसमें से कुछ ओनिडा वगैरह के टीवीज हैं तो वो आप यहाँ ले सकते हैं। इसी के साथ ही अगर हम इस टीवीज वाले मार्केट में तो यहाँ पे जो जनरल आपको देखने को मिलेगा वन प्लस के टीवी, Xiaomi के मी टीवीज में डिस्काउंट वगैरह है, लेकिन कोई इतना बड़ा डिस्काउंट नहीं है। बैंक ऑफर मैंने Xiaomi का जो Mi TV 50 इंच का 4K वाला मॉडल आपको शायद थर्टी थाउजेंड के बिलो प्राइस पॉइंट पे देखने को मिल जाए। इसके साथ ही जो Mi TV का जो नया होराइजन एडिशन है वो भी आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ ही जो डिस्काउंट वगैरह ना यहाँ पे आपको LG और सैमसंग के कुछ टीवीज में देखने को मिल सकता है। स्पेशली सैमसंग का जो द फ्रेम आया था ना वहां पे जो QLED वाला पैनल है वहां डिस्काउंट है, और जो वन प्लस के जो थोड़े महंगे टीवी स्पेशली क्यू सीरीज के वहां पे डिस्काउंट देखने को मिल सकता है। अगर आपको वन प्लस का Q one TV below sixty thousand rupees में मिल जाए काफी अच्छी डील हो सकती है। डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस के साथ आने वाला काफी बढ़िया टीवी हो जाता है वो। और अगर आप लोगों को चाहिए अलग अलग के अप्लायंसेज वगैरह, वॉशिंग मशीन, फ्रिज वगैरह, तो हाँ उन पर भी चीजें हैं, तो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे एग्जैक्टली क्या है। और हाँ इनके भी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। इसके साथ ही बात करें तो जो दूसरे ब्रांड्स होते हैं इंक्लूडिंग जैसे TCL की बात करें तो वो भी अपने जो नए टीवीज है वो भी यहाँ पे अनाउंस करने वाली है। तो किसी नए प्रोडक्ट पे जाने से बेटर है, वहां पे आपको इतना बड़ा डिस्काउंट नहीं मिलेगा, लेकिन जो ऑलरेडी पुराने प्रोडक्ट्स है ना वहां पे आप डिस्काउंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इवन खास बात है कि यहाँ पे आपको जो ब्लूटूथ स्पीकर्स वगैरह होते हैं स्पेशली Amazon और फ्लिपकार्ट दोनों वेबसाइट पे एक अच्छा डिस्काउंट है, link is in the description. Bluetooth speaker के अंदर यहाँ कुछ विंटेज स्पीकर्स पे भी है और भी काफी सारे दूसरे, यहाँ तक कि वायरलेस ईयरफोन्स और जो ट्रू वायरलेस हेडफोन्स है जो नई कंपनीज ने अभी अनाउंस करे तो वहां भी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये भी है यहाँ पे कि ब्लूटूथ स्पीकर अगर आप लेने जा रहे हो तो यहाँ पे Amazon के स्पीकर्स भी और, और भी जगह आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। इसी के साथ ही एक काफी बड़ी डील है कि कोई अगर टीवी लेने वाले सैमसंग का तो एक लाख के ऊपर का सैमसंग का जो द फ्रेम टीवी है ना उसकी कीमत सेवेंटी थ्री थाउजेंड देखने को मिलेगी। और जो गूगल का नेस्ट मिनी स्पीकर है जो कि साढ़े चार हजार का देखने को मिलता था वो सिर्फ दो हजार में देखने को मिलेगा। इसके साथ ही एप्पल का जो होम पॉड है जिसकी कीमत बीस हजार है वो सिर्फ साढ़े पंद्रह हजार रुपए में। और यहाँ पे सैमसंग की T five five hundred GB की एस एस डी वहां पे डिस्काउंट है जो कि लगभग पंद्रह हजार की देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पे आप सिर्फ छह हजार रुपए में आप इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही Asus का Vivo Book S fourteen एक काफी अच्छा लैपटॉप है, उस पर भी एक डिस्काउंट देखने को मिलेगा। इसी के साथ ही अगर किसी को कैमरा वगैरह लेना है तो यहाँ पे सोनी का एक ZV-1 एक काफी अच्छा व्लॉगिंग कैमरा है उस पर भी है। इसी के साथ ही HP Pavilion का कोर आई फाइव वाला गेमिंग लैपटॉप है बिलो सेवेंटी थाउजेंड में देखने को मिलने वाला है। और एक और काफी इंटरेस्टिंग चीज ये कि सोनी के जो दूसरे हाई एंड प्रोडक्ट्स होते हैं, हाई एंड कैमराज उन पर भी, और जो सोनी के जो हाई एंड वायरलेस ईयरफोन्स और जो आएंगे ना जैसे कि one thousand true true wireless earphones तो उन पर डिस्काउंट है। और जो one thousand X M three phones headphones है जिनकी कीमत पच्चीस से तीस हजार होती है वो बिलो ट्वेंटी थाउजेंड में देखने को मिलेंगे। ये भी काफी एक अच्छी चॉइस हो जाता है। इसी के साथ ही आगे बढ़े तो और हम बात करें कैनन वगैरह के कैमरास के मामले में तो EOS M series में एक कैमरा है जो बिलो थर्टी थाउजेंड में देखने को मिलेगा। Generally thirty five thirty six thousand कीमत रहती है, ये काफी एक अच्छी चॉइस हो सकती है। और जो गोप्रो की तरफ से गोप्रो हीरो एट ब्लैक है ना वहां पर भी डिस्काउंट है। और अगर किसी को अगर अपना एक एंट्री लेवल लैपटॉप लेना है तो Asus का वीवो बुक सीरीज के अंदर एक 15 में इंटेल सेलेरॉन प्रोसेसर बीस हजार रुपए से कम कीमत में आपको एक लैपटॉप देखने को मिल सकता है। और अगर लैपटॉप के बारे में बात करो और एक हाई एंड लैपटॉप के बारे में बात करें तो एसर का प्रेडेटर सीरीज में एक नया लैपटॉप है, Predator Helios 300 core i seven के साथ। इसके अंदर आपको R T X two zero six zero sixteen G B RAM देखने को मिलेगी around one lakh thirty thousand rupees में। ये काफी अच्छा लैपटॉप है, काफी ट्रस्टेड लैपटॉप है।
और आप लोग इस लैपटॉप के ऊपर जाना चाहें तो जा सकते हैं। इसके साथ ही अगर थोड़ा थिन एंड लाइट में चाहिए तो Asus का Zephyrus G सीरीज के अंदर एक लैपटॉप्स आते हैं, वो आप देख सकते हैं। इसके साथ ही बात करें तो Xiaomi के जो मी नोटबुक आए थे होराइजन एडिशन, वहाँ डिस्काउंट है। और जो कोर आई फाइव वाला मी नोटबुक था ना, उस पर भी डिस्काउंट देखने को मिलेगा, तो वो भी एक बार आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो एसर प्रेडेटर के अंदर आपको कोर आई सेवन में दूसरे लैपटॉप्स देखने को मिलेंगे जिनकी कीमत अराउंड एक लाख रुपए की अराउंड होने वाली है। Asus R O G Strix G series के अंदर कुछ लैपटॉप्स हैं। तो देखा तो लैपटॉप्स के अंदर मल्टीपल कैटेगरीज है। यहाँ पे एचपी के लैपटॉप्स अच्छे, Asus के अच्छे, एसर के अच्छे, कुछ डेल के भी अच्छे हैं यहाँ पे। तो सबके जो लिंक्स है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अराउंड फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में जो Asus की जो वीवो बुक के अंदर जो S सीरीज के लैपटॉप्स है ना, वो काफी अच्छे हो जाते हैं। और तो और किसी को अगर गेमिंग कंसोल वगैरह पसंद है तो यहाँ पे Xbox सीरीज S को वो प्री बुक कर सकता हूँ। और प्ले स्टेशन 4 की अगर हम बात करें तो वो 27,000 का देखने को मिलेगा। बैंक ऑफर लग के शायद 25,000 या 26,000 का आपको देखने को मिल जाए। तो किसी को अगर आज के समय में पी एस फोर स्लिम खरीदना है गेमिंग बंडल के साथ तो वो भी काफी अच्छी डील हो सकती है। और इसके साथ ही कंप्यूटर रिलेटेड एसेसरीज वगैरह होते हैं ना, वहां पर भी डिस्काउंट है। तो ओवरऑल बात की जाए तो यहाँ पे मैंने आपको एक ऊपर ऊपर का जो ओवरव्यू होता है सेल का वो दे दिया आपको कि एग्जैक्टली आपको कहाँ क्या चीजें देखने को मिल सकती है और किस टाइप की चीजें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इसके साथ ही अगर कोई एग्रेसिव डील वगैरह आती रहेगी तो अपने Twitter वगैरह होता है तो Twitter पे फॉलो कर लो, वहां पे मैं शेयर करता रहूंगा। इसके साथ ही आप लोग बताइए कि जब Deals वगैरह आ जाए तो सेल वगैरह अच्छे स्टार्ट हो जाए, फ्लिपकार्ट की सेल नॉर्मली स्टार्ट हो जाए, Amazon की भी नॉर्मली स्टार्ट हो जाए, उसके बाद हम मोबाइल फोन्स और लैपटॉप्स का एक वीडियो बनाए जहां पे आपको थोड़ा डिटेल में बता दूं कि आप ये लैपटॉप या मोबाइल फोन ले सकते हो। ये बात आप मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.